हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है jio academy में। ये एमपी सेट का ओल्ड पेपर है 2018 का, इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट रहेगा। मैंने सिलेबस का वीडियो बना दिया, इवन असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी सिलेबस और ओल्ड पेपर दोनों अपलोडेड हैं। और आप चाहो तो MPPSC के साइट से भी देख सकते हो या कि फिर jio academy में देख सकते हो, ठीक है। ये फाइनल आंसर की रहेगी, जो भी MPPSC ने जो माना है फाइनल आंसर वही मैं, वही इस वीडियो में रहेगा, ठीक है ना। अर्थशास्त्र सब्जेक्ट्स है, ये सेकंड पेपर है। फर्स्ट पेपर का वीडियो मैं बना दूंगी, फर्स्ट पेपर में जो कि सभी के लिए, सभी सब्जेक्ट के लिए कॉमन रहेगा, ठीक है। चलो तो हम सबसे पहले समझेंगे आ, क्या क्वेश्चन किस तरीके से आपको ऑब्जर्व करना है। पहला क्वेश्चन क्या है, ये बाइलिंगुअल था पेपर और हमेशा बाइलिंगुअल ही आता है, ठीक है। और इवन इस बार उस बार जो है ऑनलाइन हुआ था, इस बार मोस्ट प्रोबेबली यही चांसेस ये हैं, सेवेंटी फाइव परसेंट चांसेस है कि ऑफलाइन एग्जाम होगा, ठीक है। तो चलो ये क्वेश्चन हुआ, ये क्वेश्चन और, और ये हैं ऑप्शन, चार ऑप्शन रहेगा, ठीक है। उनमें से आपको एक चूज़ करना होगा और नीचे ही आंसर दिया हुआ है, ठीक है ना। तो जो पहला क्वेश्चन उसका आंसर क्या है, D, D is the right answer. इसी तरीके से सेकंड क्वेश्चन ये है जिसका राइट आंसर बी है। देखो नीचे लिखा हुआ है ना, अब मैं बार-बार इस चीज़ को नहीं बताऊंगी, अब आप लोग को ही ऑब्जर्वेशन करना पड़ेगा, वो इसलिए क्योंकि ज़्यादा वीडियो लेंदी ना बने और जिससे आप अच्छे से देख बने सकें और आपका टाइम वेस्ट ना हो। थ्री का D, D is the right answer. देखते जाओ question, A, A is the right answer. इसी तरीके से फिफ्थ क्वेश्चन है जिसका राइट आंसर क्या है, सी, ठीक है। एक मिनट, तो थोड़ा सा वो कर देती हूँ जिससे कि आप लोग देख लो अच्छे से, ठीक है ना। चलो अब फिर जूम कर देते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन है, C is a right answer, ठीक है। चलो अब आगे देख लेते हैं। साथ में क्वेश्चंस का आंसर क्या है, B, B is a right answer, ठीक है। ये देखो मैच the following है जिसमें आपको समझना होगा। रुको, ये थोड़े से लेंदी हो जाते हैं। तो इसका आंसर क्या है, राइट आंसर क्या है, ए है। तो थोड़ा सा मैच करेंगे अपन। चलो एक मिनट, ए का क्या है? फोर्थ, ठीक है। बी का क्या है? थर्ड, एंड सी का क्या है? पहला, और डी का क्या है? दूसरा, ठीक है, इसलिए A is the right answer. देखो जब आपको समझ में ना आए, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, नीचे ही लिखा हुआ है राइट आंसर। इसी तरीके से नाइन्थ क्वेश्चन का आंसर क्या है? A is the right answer, ठीक है। टेंथ क्वेश्चन का आंसर क्या है? A, A is a right answer. चलो अब आगे देख लेते हैं इलेवन का D is the right answer. दो कथन दिए गए हैं, उस पर विचार करना है, ठीक है। आंसर क्या है? बी, केवल दो सही है, है ना। राजकोषीय घाटे के बिना प्राथमिक घाटा कभी नहीं हो सकता, ठीक है, तो इसलिए B is the right answer. Thirteen का D is a right answer. लो एक बार अच्छे से देख लो। चलो फोर्टीन का क्वेश्चन देख लो आप लोग, जो लोग इंग्लिश मीडियम के हैं वो इंग्लिश में देख लें, जो हिंदी के हैं वो हिंदी में देख लें। चलो देख लिया आप लोगों ने, आप चलो स्क्रॉल करते हैं। D is a right answer. कैसे D is a right answer हुआ? तीन कथन दिए गए हैं ना, कौन सा सही है ये पूछा है, पहला, दूसरा, तीसरा, इनमें से कौन सा सही है? तो क्या है? सभी सही है, पहला भी सही है, दूसरा भी सही है और तीसरा भी सही है। चलो फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या है? A is a right answer. अर्थशास्त्र में निम्नलिखित में कौन सा सबसे अच्छा फ्लिप वर्क वक्र का महत्व बताता है? तो क्या है? A is the right answer. चलो अब आगे देख लेते हैं। देखो ये सिक्सटीन नंबर का इंग्लिश में है और ये हिंदी में। मुद्रा की परिकल्पना मांग शून्य होगी जब बाजार ब्याज दर हो, ठीक है ना। चलो तो आंसर क्या है? A is the right answer, more than the critical rate, क्रांतिक दर से अधिक, A is the right answer. Seventeen number का क्या है? C, C is the right answer. Eighteen, firm के लिए अधिकतम लाभ का निर्धारण होता है, C is the right answer. औसत लागत और कीमत दोनों, मतलब both average cost and price, C is the right answer eighteen का। चलो नाइनटीन का ए, देख लो क्वेश्चन अच्छे से। ट्वेंटी का सी, हाँ थोड़े लेंथी क्वेश्चंस तो है ही है। चलो अब आगे देख लेते हैं। ट्वेंटी वन का बी है, इसी तरीके से ट्वेंटी टू का है डी। निम्नलिखित में कौन सा मेल आ, सही मेल नहीं खाता, है ना, ये मेल नहीं खाता, D is the right answer. एक बात का ध्यान रखें, जब भी क्वेश्चन पढ़ें तो उसमें नहीं ज़रूर देखें और सही पूछ रहा है गलत पूछ रहा है, है ना। कभी भी अपन हड़बड़ाहट में ना आ, सही को गलत लगा देते हैं। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चंस का आंसर क्या है, डी। एक बार क्वेश्चन से देख लो। चलो अब आगे देख लेते हैं। ट्वेंटी फोर का आंसर क्या है, A is a right answer, price theory twenty four का। ट्वेंटी फाइव का आंसर क्या है, A, A is the right answer. देख लो ट्वेंटी फाइव का। अब चलो और आगे देख लेते हैं। ट्वेंटी सिक्स का आंसर क्या है, D, D is the right answer. एक घंटे के कार्य में एक श्रमिक कितना भौतिक उत्पादन करता है, यह निर्भर करता है किस पे करता है, ये सभी पे करता है। ए पर भी निर्भर करता है, बी पे भी निर्भर करता है, सी पे भी निर्भर करता है, इसलिए D is the right answer. Twenty seven का डी है ना। निम्नलिखित में कौन सी अल्पाधिकार की बुनियादी विशेषताएं हैं, तो कई विक्रेता और कुछ खरीदार is the right answer. C is the right answer, sorry D, D D D D D D है राइट आंसर ना। कुछ विक्रेता और कई खरीदार, डी है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे आंसर लिखा हुआ है ना, ये देखो डी। तो क्या हुआ, few sellers and many buyers, D. Twenty eight number question का आंसर है ए। अब चलो और आगे देख लेते हैं, ट्वेंटी नाइन का डी, थर्टी का बी, थर्टी वन का बी। पहला भी सही है, दूसरा भी सही है और चौथा सही है, तीसरा नहीं है। मतलब निम्नलिखित में कौन सी भारत सरकार की ऋण बाध्यताएं हैं, तो पहला भी है, ठीक है, दूसरा भी है और चौथा भी है। रिजर्व फंड एवं deposits, B is the right answer. Thirty two का बी।
थर्टी थ्री का डी। भारत का पूंजीगत घाटा थर्टी फोर का क्या आंसर होगा? सी, धनात्मक। इसी तरीके से थर्टी फाइव का सी। थर्टी सिक्स का type type first error consist of प्रथम प्रकार की त्रुटि में होता है। क्या होता है? एक सच्ची परिकल्पना को अस्वीकार करना। Rejecting a true hypothesis D is the right answer. Thirty seven का सी। इसी तरीके से थर्टी एट का सी। थर्टी नाइन का बी। फोर्टी का ए। ठीक है। कौन कौन से कारण हैं? निम्नलिखित में से कौन कौन सा मुद्रास्फीति का कारण हो सकता है? पहला भी, दूसरा भी और तीसरा भी। ठीक है, तो A is a right answer, A है ना। सरकार द्वारा अप्रत्यक्ष करों में कमी, ये गलत है, मतलब मुद्रास्फीति का कारण नहीं है। चलो, तो यहाँ पे लिखा हो A is the right answer. ये देखो फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन का अर्थ है B, B is the right answer. Forty two का क्वेश्चन का अर्थ है ये सभी, ये भी होगा, ये भी होगा, ये भी होगा, ये भी होगा। पहले क्वेश्चन अच्छे से पढ़ना, फिर उसके बाद आंसर लगाना। D is the right answer. Forty three number question का अर्थ ये है C, C is the right answer. Forty four forty रोजगार महिला भागीदारी कम बनी हुई है, निम्नलिखित में कौन सा का इसके लिए कारण है? C is the right answer. एक और तीसरा, नौकरी की कमी एंड परिवार की बढ़ती आय। देखो, रोजगार में महिला भागीदारी कम बनी कम बनी हुई है, निम्न कौन सा कारण? नौकरी की कमी और परिवार की बढ़ती आय। तो इसका राइट आंसर क्या है? एक मिनट, नहीं देखो क्या है, रोजगार में महिला भागीदारी कम बनी हुई है, निम्नलिखित में कौन सा कारण है? पहला, नौकरी में कमी भी है, उपयुक्त रोजगार के अवसरों में कमी, परिवार की बढ़ती आय और सांस्कृतिक प्रत्यसत्तात्मक समाज, है ना। तो क्या इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चारों। देखो यहाँ पे राइट आंसर लिखा हुआ है, ठीक है। इसमें से आपको माध्य निकालना है, तो A is the right answer, nine point five. माध्य पता है ना कैसे निकालते हैं? शॉर्ट नोट्स, इसमें से क्वेश्चंस तो आते ही आते हैं मीन मीडियम मोड से, तो एक बार देख लेना अच्छे से। फोर्टी सिक्स का D is the right answer, ठीक है, D is the right answer.
फोर्टी सेवन का answer C, C is the right answer. Forty eight का क्या है? फोर्टी एट का C is the right answer. देखो दो कथन दिए गए हैं, ठीक है ना, ए और आर, इसमें ए और आर दोनों सत्य हैं, लेकिन आर जो है ए की सही व्याख्या नहीं करता, मतलब ए जो है, मतलब आर जो है ए की सही व्याख्या नहीं करता, इस बात का ध्यान रखें। C is the right answer. चलो फोर्टी नाइन का ए, दो कथन दिए गए हैं, दोनों सत्य हैं, लेकिन आर ए का सही स्पष्टीकरण है, और हाँ, और मतलब ये जो कारण, जो कथन दिया गया उसका कारण सही है, ठीक है। तो फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन का क्या है? A is the right answer. देखो यदि कहीं मिस्टेक हो जाए तो आंसर नीचे लिखा हुआ है, तो देख लिया करो, ठीक है। इसमें दो कथन दिए गए हैं ए और आर, तो जिसमें ए और आर सत्य है, लेकिन आर और ए सही व्याख्या नहीं करता, आर जो है ए की सही व्याख्या नहीं करता, मतलब जो कथन दिया गया उसका कारण सही नहीं है। दोनों सही हैं, लेकिन जो कथन ए है, है ना, उसका कारण ये नहीं है आर, तो यही है, C is the right answer, ठीक है ना। फिफ्टी वन का ए, दो कथन दिए गए हैं, दोनों आ, ए और आर सत्य हैं और आर ए का सही स्पष्टीकरण करता है, ठीक है, तो इसलिए फिफ्टी वन का ए। फिफ्टी टू का बी, भारतीय कृषि में छद्म बेरोजगारी मौजूद है, कारण कृषि की सीमांत उत्पादकता शून्य, शून्य के करीब है। ए सत्य है, मतलब ए सही है, कथन जो ए है वो सही है, लेकिन आर असत्य है। B is the right answer. Fifty three का दो कथन दिए, एक कथन एक कारण दिया गया है, तो एक ए is a true, मतलब ए सही है, लेकिन आर असत्य है, ठीक है। फिफ्टी फोर का आंसर क्या है? सभी के लिए आवास, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सभी के लिए आवास प्रस्ताव किस वर्ष का लक्ष्य रखा था, किस वर्ष तक लक्ष्य रखा था? सी ट्वेंटी ट्वेंटी टू, मतलब दो हज़ार बाईस तक, मतलब अभी जो चल रहा है, है ना, ट्वेंटी ट्वेंटी टू। चलो फिफ्टी फाइव का आंसर क्या है? B, B is the right answer. Fifty six का भी बी है। इसी तरीके से फिफ्टी सेवन का क्वेश्चन देख लेना आप अच्छे से, तो all of these is the right answer, ठीक है। ब्रेटन वुड्स पद्धति की समाप्ति का मूल कारण क्या है? सभी है। तरलता की समस्या थी, समायोजन समस्या, विश्वास समस्या, इसलिए सब, सब ये सभी, ठीक है ना। A is the right answer fifty eight का। फिफ्टी नाइन का आंसर है बी।
ठीक है ना, ये देखो बी। चलो अब आगे देख लेते हैं, फिफ्टी नाइन का हो गया। फिफ्थ सिक्सटी का सी, सिक्सटी वन का ए, मीन मीडियम मोड, माध्य माध्यिका बहुलक, केंद्रीय प्रवृत्ति की माप है। ये कम से कम होम साइंस से मैंने देखा, होम साइंस में, में भी पूछा गया था, ये सभी में पूछे जा रहे हैं क्वेश्चन, ठीक है ना। तो A is the right answer है, माध्य माध्यिका बहुलक। अब देखो मैच द फॉलोइंग है, तो अपन पहले आंसर देख लेते हैं। Answer A is the right answer. एक मिनट देखो, तो अपन मैच करेंगे, ठीक है। पहले का है, एक मिनट, पहले का है फोर्थ, ठीक है ना, दूसरे का है मतलब बी का है दूसरा, सी का है तीसरा और डी का है पहला। इसी तरीके से A is the right answer. ये देखो कहाँ है ए, ये देखो यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। चलो सिक्स सिक्सटी थ्री का आंसर क्या है, D, D is the right answer, none of these, इनमें से कोई नहीं। सिक्सटी फोर का राइट आंसर क्या है, C, C is the right answer. फिर सिक्सटी फाइव का C, C is the right answer, ठीक है। चलो अब आगे देख लेते हैं, सिक्सटी सिक्स का क्या आंसर है, C, C is the right answer, देख सकते हैं आप। और सिक्सटी सेवन का पूर्ण सह संबंध गुणा गुणांक का मापदंड है, A is a right answer, plus one, ठीक है। चलो अब आगे देख लेते हैं, सिक्सटी एट का C, C is the right answer. जीवन की गुणवत्ता प्रभावित होती है, तो C is the right answer, मानव विकास सूचांक से ये। चलो अब और आगे देख लेते हैं, नव प्रवर्तन का सिद्धांत निम्नलिखित में से किस संबंधित है, A is a right answer. चलो और आगे देख लेते हैं, सेवेंटी वन का राइट आंसर क्या है, A, A is a right answer, seventy one का। देख लो क्वेश्चन क्या है। सेवेंटी टू का राइट आंसर ए है, सेवेंटी थ्री का डी है, सेवेंटी फोर का सी है, इसी तरीके से C is the right answer.
C, C is the right answer. Seventy seven का आंसर क्या है? B, B is the right answer. हाँ, ये डिलीट हो गया है, ये डिलीट हो गया, ये देखो यहाँ पे डिलीटेड लिखा हुआ है ना, एक मिनट, ये देखो डिलीटेड लिखा हुआ है, तो ये डिलीट हो गया, ठीक है। सेवेंटी एट का आंसर क्या है? डी। इसी तरीके से ये, ये क्वेश्चन है और ये है उसका हिंदी में question, seventy nine number question का आंसर है बी। चलो और आगे देख लेते हैं, अस्सी का, एटी का राइट आंसर सी है। इसी तरीके से एट्टी वन का राइट आंसर क्या है? B, B is a right answer. इसी तरीके से एटी टू नंबर क्वेश्चन का अर्थ है सी। डब्ल्यू टी ओ विनिमयों में सम्मिलित नहीं है, नहीं पूछा है, इस बात का ध्यान रखें, तो C is the right answer. Eighty three का राइट आंसर क्या है? A is a right answer, राजकोषीय नीति का। एट्टी फोर नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? ए। इसी तरीके से एट्टी फाइव नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर है सी। इसी तरीके से एट्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन का अर्थ है, मतलब क्वेश्चन का आंसर है टी परीक्षण किसे विकसित किया था? सर विलियम गोसेट ने। B is the right answer. Eighty seven का राइट आंसर क्या है? डी। इसी तरीके से एटी एट का राइट आंसर सू, सूचा सूचकांक संख्या इंगित करती हैं, क्या इंगित करती हैं? रिलेटिव चेंजेस, है ना, रिलेटिव सापेक्ष परिवर्तन। चलो एटी नाइन का राइट आंसर है सी। इसी तरीके से ए नाइन्टी का क्वेश्चन का आंसर है ए। नाइन्टी वन का क्वेश्चन का आंसर है ए। नाइन्टी टू का डी। नाइन्टी थ्री का सी। और ये मैच द फॉलोइंग है, नहीं नहीं नहीं, कालानुक्रम में आपको वो करना है, ठीक है। तो C is the right answer. पहला है, फिर उसके बाद चौथा, फिर उसके बाद दूसरा, फिर उसके बाद थर्ड। पहला और उसके बाद चौथा, फिर उसके बाद दूसरा, फिर उसके बाद थर्ड, ऐसा है, ठीक है ना। कालानुक्रम, कालानुसार क्रम में सजाना है, मतलब वो करना है। C is the right answer, ठीक है ना। नाइन्टी फाइव का B is the right answer. ऋणात्मक ढाल द्वारा गिफेन वस्तु के लिए एंजल वक्र होता है, B is the right answer. Ninety six number question का अर्थ है D, D is the right answer. Ninety seven number question का अर्थ है, अर्थ नहीं सॉरी, क्वेश्चन का आंसर है, है ना। नाइन्टी सिक्स का क्वेश्चन का आंसर क्या था, डी, ठीक है, इसका बी नाइन्टी फाइव का। नाइन्टी सेवन क्वेश्चन का आंसर क्या है, देख लो पहले क्वेश्चन अच्छे से, B is a right answer. इसी तरीके से नाइन्टी एट नंबर क्वेश्चन का आंसर है A. Ninety nine number question का आंसर है सी, मंदी की दशा में। हंड्रेड नंबर क्वेश्चन का आंसर है सेबी। सरकार ने आरबीआई से सारे एसबीआई के शेयर किसके दिशा निर्देश पर दिए, लिए लिए किसके सेबी के द्वारा, ठीक है ना। अच्छे से शॉर्ट नोट्स तैयार करो और एग्जाम्स की तैयारी करो एमपी सेट की, ठीक है ना। जनवरी में एग्जाम हो सकते हैं। Thank you.